हेलो फ्रेंड, राधे राधे। आज हम आपके लिए लेके आए हैं soybean की सब्ज़ी, वो भी हरी मिर्च वाली। ये बहुत ही टेस्टी लगती है। और इसके आगे नॉन वेज भी फेल है। आप इस तरह से हमारी तरह से बनाएँगे soybean की सब्ज़ी तो आप नॉन वेज खाना भी भूल जाएँगे। और ये बहुत ही टेस्टी बनी है। और इसके लिए हमने ये soybean के दो पैकेट ले लिया है, क्योंकि मुझे सिर्फ soybean ही बनाना है, आलू इसमें नहीं डालना है। इसमें हमने थोड़ा सा पानी डाल दिया है एक गिलास के लगभग, ताकि अच्छे से डूब जाए। और इसको एक खौला आने तक इसे निकाल देंगे। निकालने के बाद इसे हम ठंडा पानी डाल के इसमें थोड़ा ठंडा कर देंगे और इसके सारे पानी हम निकाल देंगे हाथों से दबा दबा के इस तरह से। फिर इसके बाद हमने कुकर में गैस पे रख दिया है, तेल डाला है और अब इस पे हम soybean को भूनेंगे। तेल हमारा गर्म हो जाए तब हम अपने soybean को भूनेंगे। हमने soybean को सारा डाल दिया है और इसे हम बीच-बीच में चलाते रहेंगे ताकि soybean है हमारे अच्छे से भुन जाए। जब तक ये भुन रहा है हम इसका मसाला तैयार करते हैं। इसमें हमने लहसुन ले लिया है और ये हमने प्याज, दो बारीक कटे हुए प्याज ले लिए हैं और इसमें हमने गरम मसाला खड़ा ले लिया है, इलायची है, लौंग है, दालचीनी है, इसको हमने मिक्सर में पीस लिया है। फिर हमने गैस को कुकर पे रख दिया रख दिया है और हमारा वीडियो स्किप हो गया था थोड़ा सा, सॉरी। और ये हमने जो अभी मसाला पीसा था प्याज का, वो हमने डाल दिया है। फिर इसमें हमने तीखी लाल मिर्च और हरी मिर्च भी डाल दी है और जीरे से तड़का लगाया है। ये रहा धनिया पाउडर और इसको हम अभी लाल मिर्च डाली थी, फिर धनिया पाउडर डाला, फिर मैंने इसे मिक्स करना है। थोड़ा सा इसमें हम पानी डाल के इसको हम मिक्स कर देंगे और थोड़ी सी हल्दी पाउडर और इसे हमने चला देना है ताकि जो मसाला है हमारे अच्छे से भुन जाए। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि मसाला हमारा जले ना। और ये हमने थोड़ा सा इसमें पानी डाल दिया है। फिर हम मसाले को चलाएंगे और इसे मीडियम फ्लेम पे अच्छे से भून लेंगे। इसको कंटिन्यू बीच-बीच में चलाते रहना है ताकि ये जले ना। और ये हमने मसाले को अच्छे से भून लिया है और इसमें हमने तेज पत्ता भी डाला है और इसमें थोड़ा सा पानी और डाल दिया है ताकि ये मसाला हमारा जले ना। और इसमें हमने मिक्स कर देना है। और ये हमने थोड़ी सी कलरफुल वाली मसाले डाले थे जो हमारे सब्ज़ी का कलर अच्छा आए। और ये हमारा मसाला अच्छे से भुन गया है। अब इसमें हमने soybean डाल दिया है, जो हमने soybean को भून के रखा था। अब इसे भी हम मसाले में थोड़ी देर तक पहले पकाएँगे ताकि जो मसाला है हमारे soybean के अंदर। अब हमने ये soybean को भी अच्छे से भून लिया है। अब हमको जितनी ज़रूरत है उतना हम पानी इसमें डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और मसाले को मिक्स करेंगे और देखेंगे कि हमारा पानी कितना हमें चाहिए उतना हम पानी इसमें डाल देंगे। हमने इसमें थोड़ा ही पानी डाला है, हमें ज़्यादा ग्रेवी वाली नहीं बनानी है सब्ज़ी को। और इस तरह से हमने पानी को डाल दिया है ताकि soybean भी पानी को थोड़ा सा सोखता है। और ये रहा हमारी सब्ज़ी। अब इसमें हम नमक डालेंगे। नमक हम भूल गए थे, फिर हमने सोचा कि इसमें लास्ट में नमक डाल देंगे, तो इसमें हमने नमक डाल दिया है। और इसे हम मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद इसमें हम कुकर में ढक्कन लगा देंगे और ढक्कन लगाने के बाद इसमें हम एक से दो सीटी लगाएँगे, ज़्यादा नहीं लगाएँगे। और ये हमारे एक से दो सीटी में बहुत ही अच्छा एकदम नॉनवेज की तरह हमारे soybean की सब्ज़ी तैयार हो गई है। उसको हम प्लेट में सर्व करेंगे। इस तरह से देखिए, ये बहुत ही अच्छा, बहुत ही परफेक्ट सब्ज़ी बनी है। आप इसको हमारी तरह से बनाइए और soybean की सब्ज़ी खाएंगे तो नॉन वेज खाना भूल जाएंगे। आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब का बटन दबाएं, वीडियो की सारी नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचती रहेगी और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और ये रही हमारी सब्ज़ी रेडी हो गई है। अब इसमें हमने हरी मिर्च को पहले से तल लिया था, उसके ऊपर से डाल दिया है। ये हरी मिर्च soybean की सब्ज़ी धनिया की पत्ती से गार्निश कर दिया है। वीडियो को देखते रहें।